देश की आज़ादी से लेकर 2014 तक भारत सरकार पर कुल कर्ज था 55 लाख करोड़ रुपए का और 2014 से लेकर 2023 के मध्य कर्ज बढ़ गया 55 लाख करोड़ से 155 लाख करोड़ रुपया।
बीबीसी ने साल 2015 में एक रिपोर्ट छापी थी। इस रिपोर्ट में आशंका जाहिर की गई थी कि भारत कहीं कर्जदार न बन जाए। रिपोर्ट का शीर्षक था, भारत को कर्जदार बना देगी बुलेट ट्रेन। और दोस्तों 15 से लेकर आज 2023 में हम आ गए हैं और वही हुआ जिसका डर था। बुलेट ट्रेन को लेकर सपना दिखाया गया, देश को सपना दिखाया गया कि बुलेट ट्रेन आएगी, सब कुछ बदल जाएगा। लेकिन हमारे भारतीय रेल का जो कायाकल्प है वो सही तरीके से नहीं हुआ और बुलेट ट्रेन का सपना दिखाया गया जो अभी तक चल नहीं पाई है। और आज बीबीसी के इस रिपोर्ट का जिक्र इसलिए कर रहा हूं क्योंकि भारत कर्जदार बन चुका है, भारत कर्जे में डूबा हुआ है। इसको लेकर बहुत सारे लोगों ने ट्वीट भी किया है और SANJAYSINGH ने लिखा हुआ है कि विश्व गुरु का नया विश्व रिकॉर्ड। भारत के 14 प्रधानमंत्रियों ने कुल मिलाकर 56 लाख करोड़ का कर्ज लिया। modi जी ने 18-18 घंटे मेहनत करके उस कर्ज को 155 लाख करोड़ कर दिया। और भारत को आगे और कितनी ले जाना है, आ, कितना मेहनत करेंगे, इसीलिए लोग चुटकी ले रहे हैं कि 18-18 घंटे काम करने के बावजूद अगर हम और आप कर्जदार हैं तो फिर कैसे बढ़ेगा भारत, कैसे बनेगा भारत विश्वगुरु, ये बहुत बड़ा सवाल है। और एक और ट्वीट आया है प्रोफेसर गौरव बल्लभ की तरफ से, ये ट्वीट है। उन्होंने इसको लेकर विस्तार से आंकड़े पेश किए हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जा रहा है। इन्होंने लिखा है कि 2014 में कुल कर्ज 55 लाख करोड़ था और पिछले 9 वर्षों में 100 लाख करोड़ बढ़कर 155 लाख करोड़ हो गया। वादा था दोस्तों 15-15 लाख रुपए देने का और दिया तो 100 लाख करोड़ का कर्ज। आप समझिए, इन्होंने आईएमएफ की एक रिपोर्ट भी साझा की है। इन्होंने कहा कि आईएमएफ के अनुसार 2022 के लिए हमारा डेप्ट जीडीपी रेशियो तिरासी फीसदी था, जबकि emerging marketing and developing economic economies का औसत करीब पैंसठ फीसदी था। तो आप सोचिए, आप क्या सोच रहे थे कि आपको नौकरी मिल जाएगी, आप घर चलाएंगे, आपके खाते में पंद्रह-पंद्रह लाख रुपए आएंगे, ले लीजिए, आ गए आपके खाते में पंद्रह-पंद्रह लाख। अरे 15 लाख छोड़िए, आप खुद आप लोग कर्जदार हो चुके हैं। कई हजार रुपए प्रति व्यक्तियों के हिसाब से भारत में जो भारतीय हैं उन पर कर्जा हो चुका है। तो ये पोल खोलने वाली रिपोर्ट है।
जो दावे हैं उसकी हवा निकल गई है, क्योंकि किसान परेशान है, उसकी आय दोगुनी नहीं हो पाई है, महिलाएं, युवा, नौजवान जो हैं बेरोजगार जो भटक रहे हैं, उनको नौकरी नहीं मिल पा रही है। और बुलेट ट्रेन के लिए सात हजार करोड़ का जापान से कर्जा लिया गया दोस्तों, यानी जो बुलेट ट्रेन परियोजना है उसके लिए जापान से कर्जा लिया गया था 2015 में, जो गुजरात से मुंबई तक जाएगी। पूरे भारत में भी इसका कोई असर नहीं है। एक विशेष लोगों को टारगेट किया गया था, जो व्यापारी हैं खासतौर से, उनके लिए ये बुलेट ट्रेन बनाई गई है। आम आदमी, हम और आप इसमें नहीं बैठ सकते हैं और बैठ नहीं सकते हैं, लेकिन आप कर्जदार हैं, ये शुक्र मनाइए कि आप भी कर्जदार हो गए हैं। फक्र से रहिए, गर्व करिए कि आप भी कर्जदार हैं। पंद्रह पंद्रह लाख नहीं हुआ तो क्या हुआ, नौकरी नहीं मिली तो क्या हुआ, लेकिन आपके पास ये कहने को तो है कि आपने भी ऋण लिया है। तो सोचिए, चौदह प्रधानमंत्री एक तरफ, नरेंद्र modi दूसरी तरफ, और इतना ज्यादा कर्ज ले लिया गया कि विश्व रिकॉर्ड बन गया है, जिसको लेकर लगातार लोग ट्वीट भी कर रहे हैं। तो विश्व गुरु का नया विश्व रिकॉर्ड। जहां तक विश्व गुरु का सवाल है दोस्तों, चाइना और पाकिस्तान को आप देख रहे हैं, चाइना पाकिस्तान जो है लगातार इनसे संभल नहीं रहा है और चले हैं विश्वगुरु बनाने के लिए। अरे विश्वगुरु तो आप तब बना पाएंगे जब पूरा विश्व आपको मानेगा कि आप हाँ विश्वगुरु हैं। पता चला कि चीन अलग जा रहा है, पाकिस्तान अलग जा रहा है, खाड़ी देश अलग जा रहे हैं और तमाम जो यूरोपियन देश हैं वो अलग जा रहे हैं, और आप विश्वगुरु बना रहे हैं। विश्वगुरु ऐसे बनेगा, कर्जदार बनकर विश्वगुरु बनेगा देश, कैसे बनेगा? कुल मिलाकर जो इकॉनमी है दोस्तों उसकी हालत पतली हो चुकी है। लाख दावे तो किए जा रहे हैं, लेकिन ज़मीनी हकीकत कुछ और है। अब पंद्रह लाख को क्या कहा गया था, पंद्रह लाख की झोली में आ जाएंगे, लेकिन बाद में क्या साबित साबित हुआ, वो एक जुमला था। तो आप थाली पीटिए, ताली बजाइए, अब आप कटोरा ले लीजिए, कहीं जाकर खड़े हो जाइए, यही करना पड़ेगा आपको, क्योंकि आप कर्जा कैसे चुकाएंगे, कैसे बढ़ेगी देश की इकॉनमी, ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। और क्या ज़रूरत थी बुलेट ट्रेन चलाने की, लगातार ये सवाल खड़े हो रहे हैं। प्रधानमंत्री पूर्व पीएम जो मनमोहन सिंह साहब थे, लगातार नीतियों को लेकर modi सरकार को घेर रहे थे और हुआ वही जिसकी आशंका जाहिर की जा रही थी। तो बुलेट ट्रेन ने कर्जदार बना दिया। क्या कह सकते हैं हम कि बुलेट ट्रेन ने कर्जदार बना दिया? क्योंकि बुलेट ट्रेन जो है वो शुरू करना प्रधानमंत्री नरेंद्र modi और BJP का प्रमुख चुनावी वादा था। ये वादे ये नहीं करेंगे कि हम बेरोजगारी खत्म कर देंगे, महंगाई खत्म कर देंगे।
देश की आज़ादी से लेकर 2014 तक भारत सरकार पर कुल कर्ज था 55 लाख करोड़ रुपए का और 2014 से लेकर 2023 के मध्य कर्ज बढ़ गया 55 लाख करोड़ से 155 लाख करोड़ रुपया। क्यों modi जी? क्यों जब 2014 में modi सरकार ने सत्ता संभाली, जब प्रति व्यक्ति देश पर कर्ज था तैयलीस हजार रुपये, जो आज बढ़कर हो गया एक लाख नौ हजार रुपये, मतलब पिछले 9 सालों में प्रति व्यक्ति कर्ज बढ़ गया ढाई गुने से ज्यादा, कुल कर्ज देश पर बढ़ गया पौने तीन गुना से ज्यादा। क्यों modi जी? और इस कर्ज का फायदा जो कर्ज प्रति देशवासी पर चढ़ा है, जो उसने नहीं लिया, सरकार ने उसके बिहाफ पर ले रखा है, प्रति देशवासी पर जो कर्ज चढ़ा है उसका फायदा मध्यम आय वर्गीय और निम्न आय वर्गीय परिवारों को भी नहीं मिल रहा। ऑक्सफम की जो ताजा रिपोर्ट आई उसके अनुसार बॉटम 50% भारतीय जो देश में 3% वेल्थ को ओन करते हैं वो जीएसटी में 64% अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, पर टॉप 10% भारतीय जो टोटल जो वेल्थ है उसका 60% 70% ओन करते हैं, पर जीएसटी में उनका कंट्रीब्यूशन मात्र 3% है। तो क्यों देश में के शेप्ड, अंग्रेजी का शब्द है के, के शेप्ड रिकवरी मॉडल चल रहा है, जब स-, जिस, जिसके अंतर्गत सब नीचे गए पर ऊपर वापस सिर्फ चुनिंदा लोग बढ़े, बाकी लोग नीचे ही नीचे आ रहे हैं। तो modi नॉमिक्स का शॉर्ट में कह सकते हैं के शेप्ड रिकवरी मॉडल, जिसके अंदर high debt, high inflation, high unemployment और हाई इनइक्वलिटी है। इसलिए हमारी मांग है कि आगामी बजट में modi सरकार ऐसा, ऐसे, अ, आयाम या ऐसे मेजर्स लें जिसमें हाई डेट की जगह हो high per capita income, high inequality की जगह हो हाई जीडीपी, हाई इन्फ्लेशन की जगह हो हाई इंटरनेशनल रेटिंग्स।
इनका मुद्दा भी देखिए, इनका वादा तो देखिए, बुलेट ट्रेन चलाएंगे और अच्छी बात है, मैं तो कहूंगा अच्छी बात है। BJP तो वो पार्टी है जो कहती है वो करती है। भाई राम मंदिर कहा उसने दिया, बुलेट ट्रेन कहा दिया, आर्टिकल 370 हटाने को कहा था वो हटाया। क्या चाहिए भाई और? ऐसी पार्टी है कहीं कोई देश में? ऐसी पार्टी कहीं कोई है जो कहे और पूरा करे? आप समझिए। लेकिन जो 80% BAHUJAN है उनका क्या होगा? वो कैसे ये कर्जा चुकाएंगे? 80% बहु-, बहुजनों की जो आवाज है वो कौन बनेगा? क्योंकि आज भी दलितों की हालत जो है हम जानते हैं, S C, S T, O B C, minorities की कोई बात नहीं करता है सिवाय हमारे। ज़रूरी है आप भी अपने अधिकारों को लेकर सचेत रहिए, सतर्क रहिए, सावधान रहिए और ऐसे नेताओं के झांसे में मत आइए, नहीं तो आप भी बर्बाद हो जाएंगे और जो कर्जा आपके ऊपर है वो कैसे चुकाएंगे, ज़रा सोचिएगा और अपनी प्रतिक्रिया भी ज़रूर दीजिएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।